तो है लो गाईज कैसे वह आप सभी आई हो कि आप से बहुत अच्छे होंगे बढ़िया है सब कुछ फाइन है चलो तो आप सभी का वेलकम है आपके हमारे सभी के प्लेटफॉर्म पर जिसका नाम है देयर कॉड़िश तो आप सभी का मौश मौश वेलकम है लेक्ट्टर तो हमारे सब्सक्राइब यहां पर दिया हुआ है अट परिश्टर नाम पर दिया हुआ है अनवार्ट अपरिल टूर्ट शिक्ति निस्टर पुना वाला और पूल अटू अटू परचेस एक्विपमेंट्स अगें श्याट इस चेक्ट बिशुट्स इस इस्ट्रॉल्में आपको नहीं होंगे यह सिंबल है चुटू अपको नहीं होंगे यह सिंबल है चुटू मैं पूला होगा सबसे पहले मैंने यहां पर क्या बना लिया लेजर बना लिया इग्विप्मेंट्स करते होया आप को अश्याट ने मेरे स्क्राइब वैलू यह होगा मेरे स्क्राइब वैलू यह क्या है फॉर्मूला है किस तरीके से निकालना मैं समझा दूँगा आपको कब से बात करूं कि इस कब चालो हुआ फॉर्स्ट अपरिल को कि वर्स्ट आपरिल 2016 से लेखे 31st मार्च 2017 कितना हो जाएगा एक यह हो जाएगा और बस अभी सोड का भी किया फॉर्स्ट जैन को किया समझना है अभी यह 31st मार्च अभी यह फॉर्स्ट अपरिल कि 2017 से लेके 31st मार्च 2018 से लेके 2019 तक है अभी 2019 में इसने फॉर्स्ट अपरिश्ट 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 मार्च क्या हुआ है वर्स्ट जैन को क्या हुआ है सोल्ड हुआ हफना की तीन महीने पहले ही मशीन को बेची दिया गया है तो इतना आपको समझ गया तो अब अब इसक्राइब निकाल लेकि दिए यह फर्मूला है क्या फर्मूला है कॉस्ट आफए पारस्ट मार्च करेंब अब आपको स्थे तर और इस थे कितना है बच्च जारे इतना है पचास intéress आजारे आप पॉस्ट कितना है पचास ला रहे है मैं यहाँ पर लिकिन गएंगा कर अब लोग चाहिए टूटाउज़ तो इसके रहा है तो इसके रहा है तो इसके रहेलों को दिया रहे है तो तो यहां पर लिख लिया तो ने कि बापन सींग इसपेस यह मैं ते लिए ना ऊपदा इक्विपेंट इस ट्यूमेटेट था इप आप दर क्या है यह एट यह कितना हो जाएगा फिट्टी वैसे अगर तू जाएगा तो कितना जाएगा पूर्ती एट हाउजन बचेगा तीट इसे कितना आजएगा एट फाइदा इस से आपको पूर्ट इसका डिया गया है और आपको स्क्राइब वैलू अगर यह सब दिया है अगर यह सब दिया है अगर यह सब दिया है प्रिशीयेशन और परहनम मतलब कि परहनम मतलब करोगी आप बच्ची की डॉट्ट्स रहेंगे आप तब तो पर यह कुछ पर सेट आपको निकालना है साइड में आपको कमपनी को कमपनी एक ने बोला है कि आप जो भी मशीन वगरा ले रहे उसके आपको 10% करना तो आप यह क्या कर सकते मसीन को यह बड़ननी आएगा आप कोई लोस खर्चान आएगा इस दूड़ित नहीं पड़ इशेशन निकालने यह चीज़े बोग उतना व्वाट है जिससे आपको किना फ्यूचर अगर मेरे पास यह पेर यह पेर में चलने वाला है आप मैं क्या करूँगा यह पर बिक निकाल दूगा इतना निकाल दिया आप मैं मुझे एक और लेना है तो कही ना कहीं मैं जो पेसे निकाला हूँ डेप्रेशेशन का उससे मैं पेन ले सकता हूँ इस तरीके से आपको डेप्रेशन निकालने के लिए कंपनी एक्ट 2013 बोलती है कि आपको पर बंद किसी इतने इतने का परचेस किया है जब भी आप मशीनरी पर्चेस करते हो तो आपको पैसा आएगा कि जाएगा अबढ़ने कात्र पाउनाप कि करते हैं है तो आपके परचेस क्या बाल यहा पूसर्ट क्या है बढ़ने कि क्रयों शाद टाल है n हुछ कि अनैंस श्यकुर्डभार आपके अले परज़े पास आईगा फइसा जाए नाया these जाएगा क्रेडिट ओंस लक्न और तो यहां तक आपका हो गया आप पूरा गया इस करना है आपको कोश्र में बोला नहीं मैं चार्ज करूंगा कि मैं पूरा सम करना जागा ठीक है कि यह होगा 31st March 2017 में हो जागा इसको एक यह अब जब एक यह का आप चार्ज करना है और जब भी आप चार्ज करना है और जब जब भी आप डेप्रीशेशन चार्ज करते हो बच्चो तो आप सभी को पता है कि डेप्रीशेशन ऑल्वेस क्या होता है डेविड होता है तो मैंने यहाँ पर लिखना है डेप्रीशेशन क्या बात में कडाल ऐकांट क्या हो जाएगा धीबयोल जाएगा थाके सिंपल एंसे टाना है डेट की स्का नाम है एग काईब मेंस का यह पहलत ऑनिन के सब्सक्रणा कांुख युट खाल करना लश्टार है तक पर येर्ट येक्रन होता है इसको आपको ट्रांसफ़र करना होता इसके बाद त्रांसफर करने के लिए कोई है ट्रांसर भी तूरण होगा 31st मार्च कोई होगा 31st मार्च टूटाउजब 270 ठीख अब ट्रांसफर होएगा तो जो यह डिप्रीशीयेशन यहां पे कहां पे है NOT डेविट साइड में हे वो कहां चला जाएगा क्रेडिट साइड में चला जाएगा कहां चला जाएगा क्रेडिट साइड में चला जाएगा तो लिखू में टू डेप्रीशिएशन एकाउंट तर अधिए उपर किस में ट्रांसेर कर रहे हैं अपको प्रॉपेट अनल स्ट N saw एक हमेशा ऑल्वेश sort or क्या नाम आएगा प्रॉपेट अलॉज। एकान ड्रॉब हैट ह स्ट केखं़ जाएगा कितना है से ली तो सहाँ भी श जा जाएगा और आहां भी आपका 6000 आज आएगा सिंपल चलू यह आपका फर्स्ट एर का हो गया फर्स्ट एर का होगा अपका सब्सक्राइब कर रहा है अब सकेंड यह में सेंग यह जो 31 मार्च 2017 है अब फर्स्ट आपका बिजनेस चालू हो जाएगा ठीक है अब और में कभी होगा वह एब और एंड होगा 31 मार्च 2018 में होगा ठीक है 2018 में होगा अच्छो चलू है अप 2018 में फिर क्या चार्ज करना फिर आपको डेप्रीशेशन क्योंकि अपने उस ताइम पे कुछ खरीदा ही नहीं है कुछ वगेरा पर्चेस नहीं किया तो उसी का जो आपने पहले से ही अलसी किया है आपको उसका ही निकालना पड़ेका फिर जाएका पूँए चैनला इसका तो छे चेल हजारrib और यहां पर एब भी सेजार आज आएगा ओध्या और क्या करना पड़ेगा प्रॉपिर यास में ट्रांसफर करना पड़ेगा जब प्रॉफित औरlee Αब करोगे के जी लिडिक नाम आएगा पेनल मतलब प्रफिट और लौस अकाउंट टू लौस अकांडल प्रफिट इतना चार्ज करना से मुत नहीं जितना ट्रांसफर कर रोगे उतना है जो पर था वहीं नीचे आ जाएगा वह यह मांट ट्रांसफर करना सिंबलें खतम हो गया आप तिसरे करने के लिए मैं क्या करूंगा एक स्लाइड ले लूँगा और क्या चीज़े खतम हो गई है तो लो हो गया आपको करना अब यहां तक था यह हो गया आपको यह करना है आपको क्या करना है यह कर ना है इस मेरे पास से मशीना मैं चले जाएगी तो मैं च्या पागल हूँ कि depreciation पूरे साल का चार्ज करूंगा सिर्फ 9 महिने का ही चार्ज करूंगा तो कि जनवरी में चार्ज चुकी है परस्ट जनवरी कुछ आ रही है जनवरी फरवरी मार्च अप्रिल ठीक जनवरी फरवरी मार्च मतब तीन महिना पहले में क्या कर रहा हो मशीन को बेज दे रहा हो तो 12 में से अकर 3 चला गया तो कितना 9 महिना बचा तो 9 महिने का आपने को depreciation चार्ज करना है बच्चो चलो तो 9 महिने का आप depreciation चार्ज करो गया देखो तो यहां पर क्या आएगा आपको आएगा 2018 तक तो हो गया अब 2019 को 31 मार्च को आपका इयर खताब होता है बट आपने क्या किया है फर्स्ट जैन को क्या कर दिया है सोल्ड कर दिया है मशीन को तो क्या लिखेंगे अब यहां पर डेप्रिश आपको नौ मैंने का चार्ज करना है आपने दो साल का तो पूरे साल का चार्ज किया बट यहां पर आपको सिर्फ 9 मंद का चार्ज करोगे आपको पता है जब आप depreciation चार्ज करोगे तो किसका ना आएकप्यिप्मेंट्स अकाउंट के अपको यहां पर बता रहां आपको समझाने कें बता रहा हूं ठीकैट अप tuh गर तरह चार सब्सक्राइब तो ये पैटाली सूर पर चार्ज करों के नाइन मन्थ का डिप्रेशियेशन आपको करके देखना यह आनसर आएगा मैंने आपके कर लिया है तो 55 रुपए क्या हो गया आपके लिए डैप प्रीशेशन क्या हो गया चार्ज हो गया आप इसको सेव आपको फर्स जैन को क्या करना पड़ेगा फर्स जैन को ही 2019 में ही इसको ट्रांसफर करना होगा कभी प्रॉफिट अन लॉस में जब यह प्रॉफिट अन लॉस में ट्रांसफर करोगे तो और नीचे किसका नाम आज जाएगा ट्रांसफर करो तो क्रेडिट में आ जाएगा सिंपने कितना है पैतली सो है तो यहाँ पैतली सो यहाँ पैतली सो है समझ गए यहां तर समय आपको लिखना है नहीं सिंपल है कुछ नी करना सिरी बिलागा एकना बिंग चार्ड डेप्रीशियेशन पॉर नाइन मंत इसका ल आप ट्राय करो तभी आगे जाओ इसका मार्स आपको मिलेगा कुछ भी लिखो आपको मार्स मिलने वाला यह पर उसे मिलता जुलता है आप ट्राय करो खुब से तुसे आपका नौरजी बढ़ेगा और आपको समझ में ब्याज जाएगा ठीक है चल उसके बाद क्या गया है ये झायगा पैसा इगा थो पैसा आएगा तो लिखना है बास्तों जैड़ ऑद से टूटाउजन ना हैंटेल टो पैसा ना बेंक अकाउंट पैसा आइगा आपने कितने का पैसी सुनकर मसीन को बेचा 175 अगॉचंट पैंब है ठीक है आपके पास से क्या जा रहा है आपके पास से एक्विपमेंट जा रहा है आप एक्विपमेंट का वैलू कितना है यह निकालना है आपको एक्विपमेंट का वैलू देखिए अब एक्विपमेंट का वैलू आपको में हाप निकल के दिखा रहा हो देखिए एक्विप पचास जार के एक्विप्मेंट्स में आपने स्ट एर का चार्ज किया 6000 सँक्रेदेर का भी डेप्पिरिसियेशन चार्ज किया 6000 थज्चाइब किया 4500 ठीक है तो तीन साल में आपने ये सिसाज किया तो आपके अगर शोलह हजार पांसो इसमिन से लेस करो तो फैतीस सो यह बच जाएगा अब यह तैसे जर पांसो की वैलू हो गई कि जो पचाहसर की एक्वेप्मेंट्स थी वह आप डेप प्रिशन निकालने के बाद अब इसकी वैलू कितनी हो गई मतलब कि आपके लिए क्या हो गया प्रौफिट हो गया ठीक है अभी जो profit and loss है इसको आपको transfer करना होगा जब भी profit है इसको आपको transfer करना होगा जब भी आप profit transfer करोगे तो जो यह profit credit side में है वो क्या हो जाएगा debit side में हो जाएगा तो first jan 2019 में अभी क्या हो जाएगा profit on sale of equipments ट्रीक है यह क्या हो जाएगा account क्या हो जाएगा debit चलो ठीक है अब नीचे किसका नाव है अब यह profit किस पर हुआ है आपको ठीक है profit and sell of equipment यह profit and sell of the profit equipment तो एक्विपने क्या हो गया आपके लिए debit side हो गया अई थे त्राफी क्या हुआ है profit to profit and loss account ेक टांसफर करना है and loss कि कि नहीं 75% है यहां वे कितना जाएगा पनरा सो ठीक है शो मैं है तेखे जो यहां पिर प्रप्र व्ए क्रूप उल ऑफ टाइक सांट बंट क्या है अगत एन लॉसे इन देबिट साइट और इंकम सेन गेंज ऑलबें देडिट साइट ठीके समझ में आया उके चल तो यह आपके यहां पर क्या हुआ पूरा चीजे बन गई है जनल प्रीपेर हो गया अब आपको इसके लेजर प्रीपेर करना अब लेजर आपको बोला है स्लिव आप bequence account के equipment से अकॉंट के डेविड सेड़ेस कॉरेकॉर्ड करना पड़ेगा तो कभी 2016 ठीचचे सिस्टीं तो मेसे पड candle T Barely को आप equipment सकांट यहाँ पे det Taj मेहें तो यहाँ आपMr renewal credit करना पड़ेगा यापका है credit साई टिके वो है आपका debit originally आब डेबिट में रकॉड करना है आप कुपनेंट काउंट के एक पर old me Αयए कुपनेंट में उसका नामिय। अपोजिट में आमें आपके बैंक का तब क्या उसकरोगे बैंक कि यूज करोगे टू बैंक एककाउंट कितना आया है पैसा 50,000 तो लेकना है 50,000 इंपल है समझ में आ रहा है बहुत बढ़ी है फिर कहीं देख़ो एक्विपमेंट दीख रहा है हाँ आपको है करेड़िट साइड में है तो आपको यहाँ पर रेकॉडर्ड करना है ठीक है अपको क्रेड़िट में रेकॉ कि लिखना नहीं है तो यहां पर क्या है देखो आपको किसका नाम है आपको नाम किसका आएगा कितना है 6000 चलिए उसके बाद देखिए उसके बाद कहीं आपको दिख रहा है कि इक्विप्मेंट्स यहां पर एक्विप्मेंट्स है नहीं यहां पर एक्विप्मेंट्स है ना बच्चो कहां है एक्विप्मेंट्स है नहीं यहां पर कहां पर है क्रेडिट साइड में है कहां पर है यह क्रेडिट साइड में है मतलब की इस यहर में कुछ नहीं है अब यह से सुलब है कि एक शार बड़ा है के छीच जाब नहीं सो दोनों तरफ किए आएगा पचास हUI आ जाएगा आप पचसे चेये किटना कम पड़ रहा है इसको कीया बलोगे इसको कभी करना करोगे 31st मार्च को करोगे 31st मार्च 2016 ठीक है अब 31st मार्च तो थाउॉज़ा सैट आपने कहाई किया टो यहां यहां पर क्या हो जाएगा सभका गालोगने लिक्ना अच्रिक ही लैं और दाउन इस ब स्फ्र्टी पॉर्साउथ ऐसार को चीब तो ग्रॉडँ कर दो twists कि यहां पर क्या चोड़ उघ्यां मैं अधि अक्रीडिट égal hearts हो जो एक्विक्स से काउंट कहां एक कि एक एर में खतम हो गया मतलब कि आपने 2016 में चालु हूआ 2017 तक खतम हो गया आप अबंने 2018 में क्या किया है ड्यप्रिजींट चार्च किया है तो's depreciation ठोड़ो यहां पे है क्रेडिट में तो आपको एक्विपर्स एकाउन के क्रेडिट हेर में रिकॉर्ट करना होगा तो यहां पर डेट डालना है ड्ट Tina एटी का भी किया है 31 मार्च को किये हो तो समझ्ना रहा है जो चन्त busy everything क्या होगा इक्रिपेंट्स एकाउन के कॉलम में एक्रिपेंट्स का नाम आपन यूज कर सकते अप जिशान का है अब है डैप्री कितना है यह तो है तक समझ जाया चलो अब उसन बोग उसका कुछ हुआ है कि अब इस साल में देखो कुछ हुआ है 2018 को नहीं अधिन 2018 में तो यॉट यॉजन एंटिन में आया है तो 2018 में आपकुछ नहीं करना है तो क्या करना पढ़ेगा इसको ना पढ़ेगा इसको घ्ली इसको टाल खे करो तो इसको ब're you के इसको बड़ा में कोन सब्सक्राइब बाइभ कि चैजर बढ़ां कि फोर्टी-फोर मोजड रखार जाएगा अब फटिफ् eubon ठ Tarpa 700 भाट चटेगा तो इसको क्या बोलुकिए बाय बेलेंस मोझो करोग और को भिकर Ma Tod arde a अभे क्रा आप्य घ्याँ यहाँ पर फ़र्स टैपरिल को क्या हो जाएगा फ़्स एपरिल कैस्से muchísimo एक तूब ब्राट डाउन हो जाएगा इसको आप मार करो कि हो गया कितना है थाटी एट थाउजन है तो थाटी एट थाउजन यहां पर क्या हो जाएगा आपका ब्रॉट डाउन हो जाएगा मतलब यह वी क्या हो गया आपका simply ॐध दयां सम्सक्राइश्न होना फ्रस्ट और गया जाएगा तो थाउजन नाइन टीन फस्ट जैन आप क्रेटFit में रिकॉर्ड करना पड़ेगा इकुपेंसर क्याऊन्ट में इप्लिपनेंसका नाम नहीं यूजह गा तो अब उसीन कमें है तो क्या लिखेंगे बाई डेप्री कि शियेशन काउंट कितना है 4500 है यहां पर लिख दिया मैंने 4500 रुपया तो यहां तो आपको समझ में आया चलिए बहुत बढ़िया है ठीके 45 हो गया आप नहीं है कहीं इक्विपेंड कहाँ क्रेडित साइड में कहां है क्रेडिट साइड में हैं यहां पर आपको या दखना इक्विपेंड साइड में है कितना है 23500 है प्लस यह अपिप्स दीख रहे ना आपको परोफिट वर कि तुइ अबड़्य है कितने का हुआ है पंद्रासो का हुआ है मतलब कि कितना हो गया çथी में कि मैं थिपेते टीज्ञाइर पांगर गरत है है तो एक्विपेंट के ट्रीड में आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा न बच्छो तो रिकॉर्ड करेंगे सेम डेट है पस जैन आप डाल दू में सेम डेट फस्जान कोई हुआ है अब यहाँ पर क्रेडिट हुआ है मतलब कि आपको पास्थ देखो यहाँ पर क्रेडिट म आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा क्रेडिमेट में रिकॉर्ड करने के लिए अब के लिए आपipeard का नाम नहीका तो इसका नाम आएगा पैंक का नाम आएगा ठीक हैसिह क्लिके एकाउट ठीक है आप बोलेगा सार एक्विपमेंट ते तैटीज आरपान सदा ताप करीज लूख होगे क्योंकि आपको पंद्रास अप्राफिट वा एक्विपमेंट विभी प्रॉफिट होता तो आपको पैटीज लिखना किसके वह ट्रांसफर किया ना हमको एक्विपमें यहां समझ गया आपको उसके बाद होगा अपको दिख रहा है घृए ना अपने इसको प्रॉफिट और सॉल में ट्रांसफर किया दना तो यह कहां ए डेविट साइट में एक्विपमेंट तो यहां पर डेविट साइट में है आपको रिकॉर्ट करना पड़ेगा ना बच् से से पर स्ट अपिल हो गया 2019 थिक के तॉरी वर नाइंटेन अ में टू तो थाओजन हो जाएगा नाइश वरी तू थाओजन नहीं हो जाएगा निए शॉरी तू थाओजन हो जाएगा नहीं तूब जैन को आपको क्या हुआ है तो इक्विबंस करना है बट क्या आप एक्विबंस का हाँ पीपेट में लिखना है बट्क्या एक्विबंस का नाम नहीं उसकर सकते तो यूज कर आपड़ेगा टू प्रॉफिट एन लाश अकाउन कितना है पंद्रासुज़ कितना है पंद्रासुज़ चलो खतम करो चलो अब इसको टैली करोगे यह आपका एक सालर खत्म अगया था तो 25,000 और 4500 35,000 और प्लस 4000 कितना ओर 39,500 जब अरह बर्वर 38,000 plus 15,000 कितना हो जाएगा 39,500 कितना हो जाएगा 39,500 समझ मैं या तो मतलब अपना लेजर क्या हुआ दोनों तरह क्या हुआ टैली हुआ मतलब अपना सम क्या है आपको पूरा कहां से आया है और किस चीज़े कहां से गई है तो आपको ये वीडियो से बहुत हलब होगा अगर है तो प्लीस कमेंट बॉक्स में यह सो नो लिखना और आप सभी को इतने आप कॉंसेट्स देख रहे हैं उसके लिए आप सभी को थेंक्यों सो मच प्लीज को जो कमेंट से वही इनका में तो प्लीज अच्छा एक कमेंट करना जिससे हमें क्या हो मोटिवेशन मिले और हम आपके लिए और अच्छे साथ वीडियो क्या करें प्रिपेर कर सके ओके तब तक के लिए सभी को गुडबाई मिलते हैं नेक्स लेक्चे में नेक्स हम लेके सब तक के लिए भाबाई ख्याल रखना और और रखना और खुद कर ख्याल रखना और अपने फैमिली का ध्यान देना ओके भाबाई